Hello friends, welcome to my YouTube channel Commerce School. और आज की वीडियो में हम करेंगे past adjustment in partnership firm. तो सबसे पहले पास्ट एडजस्टमेंट हमारा क्या होता है, इसका क्या मीनिंग है। कई बार हमारा क्या होता है कि जो हम अपने फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर करते हैं तो फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर करने के बाद और जो प्रॉफिट होता है उसको डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद पार्टनर्स में हमें पता चलता है कि भी हमने कुछ गलतियाँ कर दिया है ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करते टाइम, या फिर हम कुछ ट्रांजेक्शन है जिनको हम रिकॉर्ड करना भूल गए हैं, ठीक है। तो उस केस में हमारा क्या होता है कि फिर हम जो हमारा जो हमारे फाइनल अकाउंट्स होते हैं उनको उनमें चेंज करने की बजाय, instead of altering the final accounts, उसमें हम ऑल्टर करने की बजाय हम क्या करते हैं, जो फर्म होती है वो एक एंट्री, एक एडजस्टमेंट एंट्री है जिसको कि वो पास करती है, क्यों, रेक्टिफाई करने के लिए जो हमने एरर या जो हमने ओमिशन किए हैं, ठीक है। तो जो वो हमारी एडजस्टमेंट एंट्री होती है, जो एडजस्टमेंट एंट्री जो हमने की है रेक्टिफाई करने के लिए हमारी एरर्स और ओमिशन को, उसी को हम बोलते हैं फिर पास्ट एडजस्टमेंट। तो उसको हम क्या बोलते हैं, पास्ट, पास्ट एडजस्टमेंट। और इसको हम बेसिकली पास्ट एडजस्टमेंट क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये हमारे किससे रिलेटेड है, हमारे पास्ट पीरियड से, ठीक है। तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, पास्ट एडजस्टमेंट। यहाँ पे डेफिनेशन देखिए, sometimes certain errors and omission occur while preparing the partnership account. वही कि भाई कई बार क्या होता है कि जब हम प्रिपेयर करते हैं partnership account, partnership account prepare करने के बाद एक तरह से हमें पता चलता है कि भाई हमसे कुछ एरर्स हो गई है, कुछ गलतियाँ हो गई है, या क्या हो गया अभी ओमिशन, मीन्स कि हम कुछ ट्रांजेक्शन थी जिनको हम रिकॉर्ड करना भूल गए हैं, ठीक है। तो उस केस में फिर हमें क्या करना पड़ता है, we have to rectify these errors and omission. तो हम जो ये एरर्स हमसे हुई है, ओमिशन जो हमसे हुआ, उसको हम क्या करते हैं, उसको हम रेक्टिफाई करते हैं, ठीक है। उसको रेक्टिफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, पास करते हैं एक सिंगल एडजस्टमेंट एंट्री, ठीक है। तो जो वो हमने एडजस्टमेंट एंट्री जो हमने की है उसी को हम फिर क्या बोलते हैं, पास्ट एडजस्टमेंट। तो अब हमारा आता है कि भाई जो ये एरर्स ओमिशन है ये हमारे क्या है, इसके एग्जांपल मैं आपको बता रही हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे भी omission of interest on capital, कि हमारा क्या हुआ कि भाई हमने फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर कर लिए और जो हमारा प्रॉफिट था वो भी हमने क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया पार्टनर्स के बीच में। और उसके बाद हमें पता चला कि भाई जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो तो हमने दिया ही नहीं, ठीक है, या इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है वो भी हमने नहीं दी, जो कि हमारा पार्टनरशिप डीड है उसमें हमारा क्या था, मेंशन था, जो हमारा पार्टनरशिप डीड है उसमें मेंशन था कि भाई हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे, लेकिन हमने नहीं दी, ठीक है। तो ये हमारा क्या हुआ, omission of interest on capital कि भाई हम भूल गए, या फिर सैलरी और कमीशन है वो देना भूल गए, जबकि वो हमारा क्या था पार्टनरशिप डीड में हमने बोला था कि भाई सैलरी या कमीशन देंगे, तो ये हमारे क्या है, एरर है, ठीक है। या फिर क्या किया हमने कि जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो अलाउड की हमने five percent instead of seven percent, हमें देना था तो सेवन परसेंट, लेकिन हम, हमने कितना दे दिया उसको, हमने five percent interest on capital दिया है, तो ये भी हमारी क्या एक तरह से एरर हो गई। या फिर हमारा profit he distribute in the wrong ratio, जो प्रॉफिट है वो हमने रॉन्ग रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, कैसे, one is to one instead of three is to two, हमें जो है प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करना था थ्री रेशियो टू में, ठीक है, लेकिन हमने उसको किसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, वन इज टू वन में। तो ये सब क्या हमारी कुछ एरर्स है या हमारे ओमिशन है, ठीक है। इन सबको रेक्टिफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, हम एक एडजस्टमेंट एंट्री पास करते हैं, जिसको कि और जो वो एंट्री हमने पास किया है एक तरह से वो हमारी क्या है, रिलेटेड है हमारे पास्ट पीरियड से, तो इसलिए हम उसको क्या बोलते हैं, पास्ट एडजस्टमेंट, ठीक है। तो अभी जो हमारी ये हमने जो पास्ट एडजस्टमेंट या एंट्री जो हम करते हैं, तो इसको हम जो can be made either through profit and loss adjustment account, मतलब कि एक तरह से हमारे there are two ways, ठीक है, दो हमारे वेज है जिसके थ्रू हम ये एंट्री कर सकते हैं। वे क्या क्या है हमारे, या तो हम कर सकते हैं कैसे कि भाई P and L adjustment account, ठीक है, एक P and L adjustment account हम प्रिपेयर करते हैं उसके थ्रू, या फिर हम कैसे कर सकते हैं, सेकंड हमारा, सेकंड हम कैसे कर सकते हैं कि भी हम डायरेक्टली जो हमारे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट है उसके अंदर हम directly in the capital accounts of the concern partners हम एंट्री कर सकते हैं। तो अब ये हमारा, अब हम इसको, हम इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है। तो हमारा एग्जाम्पल क्या है, फॉर एग्जाम्पल अभी लेते हैं हम कि हमारे ए बी हमारे दो पार्टनर हैं, ठीक है, ए बी हमारे दो पार्टनर है, ए और बी हमारे क्या है, दो पार्टनर है ये एक फर्म के अंदर। तो इन्होंने क्या किया, उनकी कैपिटल गिवन है हमारी फर्स्ट अप्रैल 2015 को हम लेके चलते हैं कि उनकी कैपिटल हमारी गिवन है फर्स्ट अप्रैल 2015 को। क्या गिवन हमारी कैपिटल, ठीक है, ए की है हमारी फिफ्टी थाउजेंड और जो बी है, बी की है हमारी रुपीज वन लाख। उसके बाद क्या हुआ, after the accounts for the financial year ending thirty first March two thousand sixteen को हमारे क्या हुआ, हमने फाइनल अकाउंट्स अपने प्रिपेयर किए। वे प्रिपेयर करने के बाद हमें क्या पता चला कि जो हमारा इंटरेस्ट था वो हमें देना था सिक्स परसेंट से, कि हमारा था इंटरेस्ट ऑन कैपिटल था वो हमें प्रोवाइड करना था सिक्स परसेंट से, लेकिन हमने क्या किया, हमने वो जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो हमने नहीं दिया, ठीक है, हम देना भूल गए। और हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या था जो कि हमें देना था, किस रेट से देना था, सिक्स परसेंट से, लेकिन हमने नहीं दिया, ठीक है। तो उस केस में अब ये बोलते कि भाई जो आपने ये गलती की है कि भाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना था और हमने नहीं दिया, तो ये हमारी क्या होगी, एक तरह से एक एरर हो गई है, ठीक है, या ओमिशन की भाई हम भूल गए, हमने नहीं दिया है, तो इसको हम कैसे रेक्टिफाई करेंगे। तो बोलता है कि भाई जो हमने फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर किए किए हैं उसको ऑल्टर करने की बजाय, उसमें छेड़खानी करने की बजाय उसको तो ऐसे कैसे रखो जो हमने अकाउंट्स प्रिपेयर कर रखे हैं, उसकी बजाय हम एक अलग से एंट्री करेंगे, ठीक है, जो कि वो हमारे फाइनल अकाउंट्स को भी डिस्टर्ब नहीं करेगी और जो हमने गलती की है वो भी हमारी क्या होगी, सुधर जाएगी। तो वो हम कैसे करेंगे, तो इसमें हम अभी मैंने आपको बताया था कि हमारे पास टू वेज हम एक तरह से जो हम ये एडजस्टमेंट एंट्री करते हैं, या तो P and L adjustment account के थ्रू करो या फिर डायरेक्टली हम क्या करते हैं जो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट है उसके थ्रू करते हैं, ठीक है। तो पहले हम लेके चलते भी पी एंड एल एडजस्टमेंट के account, P and L adjustment account में कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम निकालेंगे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। ए का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना आएगा, फिफ्टी थाउजेंड पे सिक्स परसेंट की रेट से, तो ये हमारा कितना आया थ्री थाउजेंड, ठीक है। और ऐसे ही हम बी का निकाल लेंगे, सिक्स परसेंट की रेट से निकालेंगे तो बी का निकल के आएगा हमारा six thousand interest on capital. तो ये क्या किया हमने, हमें थ्री थाउजेंड तो ए को देना था इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और सिक्स थाउजेंड हमें किसे देना था, बी को देना था, लेकिन हमने नहीं दिया, ठीक है, हम भूल गए एक तरह से देना, अब दे देंगे। तो पी एंड एल एडजस्टमेंट जब हम करेंगे ये एडजस्टमेंट दिस इस एरर एरर को जब हम रेक्टिफाई करेंगे कैसे, through the profit and loss adjustment account से, तो तब हमारी एंट्री क्या होगी, तो हमारी एंट्री होगी P and L P and L adjustment account debit, P and L adjustment account debit to ठीक है, A's account, A's capital account to B's capital account. ये हमने क्यों किया, देखो अभी हमें ए को कितना देना है थ्री थाउजेंड और बी को कितना देना सिक्स थाउजेंड, क्यों, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल उनको देना था। तो जब भी पार्टनर्स को अगर कुछ मिलता है तो वो उसके लिए क्या होगा, मतलब कि उसके लिए फ़ायदा हुआ ना भाई, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ए को मिलेगा, तो अब उसके लिए फ़ायदा है, इनकम है, तो हम उसके कैपिटल को क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। और जो फर्म है, ठीक है, बिजनेस है, उसको क्या, उसके लिए क्या, उसके लिए लॉस है क्योंकि भाई उसको देना पड़ रहा है, तो इसलिए उसको हम क्या करेंगे, डेबिट। तो हम करेंगे, अ, हमारा थ्री थाउजेंड ए का और सिक्स थाउजेंड बी का, और पी एंड एल एडजस्टमेंट अकाउंट हो जाएगा हमारा नाइन थाउजेंड, ठीक है। तो फर्स्ट एंट्री होगी हमारी ये। अभी सेकेंड एंट्री हम क्या करेंगे, अभी जब हमने एक तरह से हमने अगर उनको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दिया, ठीक है, ए और बी को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमने नहीं दिया, तो उससे हमारा क्या हुआ, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल उनका कितना बनता था, थ्री और सिक्स, ए का थ्री और बी का सिक्स, तो टोटल कितना नाइन थाउजेंड। तो एक तरह से हमारा जो नाइन थाउजेंड है, नाइन थाउजेंड से हमारा जो प्रॉफिट था बिजनेस का, फर्म का, वो प्रॉफिट क्या था हमारा, बढ़ा हुआ था। और ये नाइन थाउजेंड हमने अल्टीमेटली किसको दिए थे, हमारे ए और बी में डिस्ट्रीब्यूट किए थे। लेकिन वो हमने कब उस, किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट किया था, उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, जो भी उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था उस रेशियो में, ठीक है। तो क्वेश्चन में अगर कुछ भी नहीं गिवन है तो हमारा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना होगा, one is to one equal हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक तरह से भी जो हमने उनको इस रेशियो में प्रॉफिट दे दिया था, तो अब हम उनसे क्या करेंगे, वापस ले लेंगे ना, कि भाई हमें नहीं देना था क्योंकि ये नाइन थाउजेंड तो हमें आ जाए। जैसे फॉर एग्जांपल ये लगा लो, अगर हम अगर फर्म का प्रॉफिट था आफ्टर प्रिपेयरिंग फाइनल अकाउंट से प्रिपेयर करने के बाद जो हमारा, अ, नेट प्रॉफिट निकल के आया थर्टी थाउजेंड रुपीज़। ये थर्टी थाउजेंड रुपीज़ कब है हमारा, जब हमने नाइन थाउजेंड को माइनस नहीं किया, वो हम करना भूल गए हैं। तो एक तरह से हमने जो हमारे पार्टनर ए और बी है उसको नौ हज़ार रुपये ज़्यादा दे दिए, ठीक है। अगर हम, अगर हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देते हैं तो एक तरह से हमारा प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट कितना निकल के आएगा, ये आएगा हमारा ट्वेंटी वन थाउजेंड। कहने का मतलब है जो हमारे पार्टनर्स है ए बी, उनके बीच में जो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होना था वो तो होना था हमारा ट्वेंटी वन थाउजेंड, ठीक है। और जो नाइन थाउजेंड है वो उनको मिलने थे as a interest on capital, three thousand A को और सिक्स बी को। लेकिन हमने क्या किया कि भाई ये जो, अ, नौ हज़ार रुपये है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ये हम देना ही भूल गए, तो इस वजह से हमारा प्रॉफिट नौ हज़ार से ज्या-, अ, सॉरी हाँ नौ हज़ार से ज़्यादा आ रहा था, वो हमारा कितना था थर्टी थाउजेंड, ठीक है। लेकिन होना चाहिए था वैसे कितना ट्वेंटी वन। तो इसलिए एक तरह से ये जो नौ हज़ार है एज ए प्रॉफिट के रूप में जो हमने ए और बी को डिस्ट्रीब्यूट किए हैं उनसे हम वापस ले लेंगे, ठीक है। तो अब उनसे लेंगे और किस रेशियो में, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हमारा किस रेशियो में दिया था हमने उनको प्रॉफिट, वन is to one, तो इसी रेशियो में हमारा वापस आ जाएगा। तो अब हमारा क्या होगा, अब उसको ए और बी को भी देना पड़ेगा ये, तो हमारा एज कैपिटल हमारी क्या होगी डेबिट, बी की कैपिटल भी हमारी क्या होगी डेबिट, और टू अब फर्म के लिए क्या होगा भाई फ़ायदा कि भाई उसके पास ये नौ हज़ार रुपये आ रहे हैं, तो to P and L adjustment account credit, ठीक है। तो ए का कितना forty five hundred, forty five hundred and nine thousand, क्योंकि जो ये नाइन थाउजेंड है ये किस रेशियो में हमने डिवाइड किया है, इक्वल रेशियो में, उनके जो हमारा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वन is to one. तो फर्स्ट वे तो हमारा होता है ये कि हम, अ, जो एडजस्टमेंट एंट्री करते हैं जब किसके थ्रू करते हैं, जब हम करते हैं पेंडल एडजस्टमेंट अकाउंट के थ्रू, तो उस केस में हमें ये, अ, दो एक तरह से ट्रांजेक्शन करनी पड़ती, दो एंट्री हमें करनी पड़ती। फर्स्ट पेन, फर्स्ट में हम क्या करेंगे, P and L adjustment account debit to partners capital account, और फिर बाद में partners capital account debit to P and L adjustment account. वो जो स्टार्टिंग में होगा तो वो जैसे भी जितना उनको हमें इंटरेस्ट देना है, ठीक है। और जो ह-, हमने बाद में सेकेंड एंट्री की उसमें जो पार्टनर्स अकाउंट हमने डेबिट किया है, अ, वो हमने किया है उनके जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो उसमें, ठीक है। सेकंड केस हमारा आता है कि भाई हम directly in partners capital account, uh, directly हम क्या करते हैं, जो हमारे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट है उसके थ्रू हम एक जनरल एंट्री निकालते हैं, ठीक है। बी पार्ट हमारा क्या है, जब हम डायरेक्टली करते हैं इन पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, तो उसके अंदर हमारा क्या होता है, हम एक एडजस्टमेंट टेबल बनाते हैं, ये मैंने पहले ही बना रखी है, इधर देखते हैं। तो उसके अंदर हम क्या करते हैं, एक एडजस्टमेंट टेबल बनाते हैं, ठीक है। तो उसमें हमारा क्या होगा, उस एडजस्टमेंट टेबल के अंदर हमारा ये पहले पर्टिकुलर आएगा, ठीक है, फिर हमारे पार्टनर्स जितने भी पार्टनर्स होंगे उनके कॉलम आ जाएंगे, एक तरह से पार्टनर्स नेम आ जाएगा इधर, ठीक है, और इधर भी, और फिर हमारा फर्म आ जाएगी, और फिर उसके अंदर हमारे डेबिट क्रेडिट डेबिट क्रेडिट ये ऐसे हो जाएगा। अब इसमें आपको क्या, अ, ध्यान रखना है, इसमें रखना है कि जो पार्टनर, अगर पार्टनर के लिए जो हमारा प्रॉफिट है तो वो फर्म के लिए क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा, ठीक है। अगर फर्म के लिए लॉस है तो वही वाइस वर्सा ये पार्टनर के लिए प्रॉफिट हो जाएगा। मीन्स कहने का मतलब ये है कि अगर हमारे पार्टनर डेबिट हो रहे हैं तो फिर उस हमारा जो फर्म है वो क्या होगी, क्रेडिट होगी। और अगर हमारे पार्टनर क्रेडिट हो रहे हैं, ठीक है, तो हमारी फर्म क्या होगी, डेबिट होगी। तो इसको भी ना हम एक एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ये फर्स्ट वाला जो अभी मैंने लिया था ए और बी का, ठीक है, उसका लूँ, वही किस पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम प्रोवाइड करे थे सिक्स परसेंट से, जो कि हमें देना था लेकिन हम देना भूल गए, हमने नहीं दिया। तो उस केस में हमारा जो ए का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना निकल के आया था, थ्री थाउजेंड, और बी का कितना निकल के आया था, सिक्स थाउजेंड, यही आया था। तो अब इसको हम कैसे करेंगे कि भाई जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो हमने हमने क्या करना है, देना है, ठीक है, गिवन एक तरह से। अब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर हम देंगे तो पार्टनर्स को मिलेगा, तो उसके कौन सी साइड में जाएगा, क्रेडिट साइड में जाएगा। तो इधर ये इधर आ जाएगा हमारा पार्टनर ए और इधर आ जाएगा पार्टनर बी, ठीक है। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल गिवन है, तो ए को कितना मिलना है, थ्री थाउजेंड, बी को कितना मिलना है, सिक्स थाउजेंड। तो दोनों का क्रेडिट। अब पार्टनर्स का अगर क्रेडिट हो रहा है तो वो उसी अमाउंट से टोटल करके फर्म का हमारा क्या हो जाएगा, डेबिट। पार्टनर्स के क्रेडिट में आया ना, तो अब ये फर्म के डेबिट, तो थ्री सिक्स हमारा कितना आ जाएगा, नाइन थाउजेंड, ठीक है। और जो ये नाइन थाउजेंड है इसको ऑलरेडी हम एक तरह से डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं one is to one as a profit के रूप में उनको। तो अब ये क्या हो जाएगा, अब पार्टनर्स के लिए क्या हो जाएगा, एक तरह से लॉस हो जाएगा ना, ठीक है। तो लॉस हो जाएगा तो अब उनके डेबिट में आएगा। और वन is to one करके हमने कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया था, forty five forty five hundred as a profit हम उनमें डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं। तो लॉस है तो डेबिट में आएगा, तो डेबिट का मतलब फोर्टी फाइव हंड्रेड इसमें और फोर्टी फाइव हमारा इसमें, ठीक है। और अब पार्टनर्स के लिए लॉस है तो फर्म के लिए प्रॉफिट है, प्रॉफिट है तो फर्म के हमारे कौन सी साइड आ जाएगा, क्रेडिट साइड आ जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ से अगर हम करें टोटल, इधर देखिए डिफरेंस निकाल ले तो हमारा कितना डिफरेंस है, डेबिट हमारी कितनी है, टोटल कर लेते हैं पहले हम इधर ऐसे इसका, ठीक है। तो फिर हम निकालेंगे डिफरेंस, इधर ये हमारा नाइन और नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो डिफरेंस निकाले तो यहाँ डिफरेंस कितने का निकल के आया हमारा, डिफरेंस आया हमारा फिफ्टीन हंड्रेड। ये हमारी साइड कौन सी है ज़्यादा, डेबिट साइड ज़्यादा ना, तो इसका मतलब हमारा डिफरेंस क्या है, डेबिट, ठीक है। और इधर क्या हमारा क्रेडिट साइड ज़्यादा है तो डिफरेंस इधर आएगा, और ये हमारा क्या है, क्रेडिट। तो अब हम एक जनरल एंट्री करेंगे, तो वो हमारी एंट्री अब क्या हो जाएगी, जो जो साइड जिसकी जो साइड ज़्यादा है ना वो उसी से हमारा वही हो जाएगा। जैसे अब हमारा पार्टनर ए है, उसकी डेबिट साइड ज़्यादा है कितने से, पंद्रह सौ से, तो हम करेंगे तो हम करेंगे जो हमारा एज कैपिटल डेबिट कितने से, फिफ्टीन हंड्रेड से, और टू बी का हमारा क्या निकल के आया, क्रेडिट साइड ज़्यादा आई ना, तो बीज कैपिटल हाँ पंद्रह सौ, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ए को हम ए के कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेंगे और बी के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। अगर दूसरे उस वे में हम कहें तो जो हमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो ए को देना था हमें तीन हज़ार रुपये, ठीक है, और उससे हमें लेना है पंद्रह सौ, सॉरी पैंतालीस सौ, तो टोटल क्या हुआ, अब हम उससे कितना ले लेंगे, पंद्रह सौ ले लेंगे, ठीक है। इसलिए हमने ए का कैपिटल अकाउंट क्या किया, डेबिट। और जो हमारा बी है, बी को हमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना कितना था, सिक्स थाउजेंड, लेकिन जो हमने उससे लिया, हम तो क्या है, उसको प्रॉफिट हमने डिस्ट्रीब्यूट किया था फोर्टी फाइव हंड्रेड, तो या जो उसके हिस्से में लॉस आया वो कितना आया, फोर्टी फाइव हंड्रेड, और हमें देना था कितना, सिक्स थाउजेंड। तो अब हम उसका जो उसका बैलेंस है कितना, फिफ्टीन हंड्रेड, ये हम उसको क्या करेंगे, दे देंगे। तो इसलिए एज कैपिटल अकाउंट डेबिट, क्योंकि ए से ले रहे कि कैपिटल हमारी कम हो रही है इसलिए वो डेबिट हुआ है, और बीज कैपिटल अकाउंट क्रेडिट, क्योंकि बी बी को हमें पंद्रह सौ रुपये और देने हैं। तो ये इस तरह से हम, तो मेन हमारा ये एंट्री है, इसको एक तरह से हम क्या बोलते हैं, पास्ट एडजस्टमेंट एंट्री, ठीक है, या हमारी एक इसको हमें सिंगल, सिंगल जर्नल एंट्री भी बोलते हैं। तो ये, ये इस एंट्री से हमने क्या किया, जो हमारी एरर हुई थी या जो हमारा ओमिशन हुआ था उसको हमने क्या कर दिया, रेक्टिफाई कर दिया, without altering old accounts. Without मतलब कि कहने का मतलब है हमारे जो फाइनल अकाउंट्स है उनको ऑल्टर किए बिना, उनमें कुछ छेड़खानी किए बिना हमने क्या किया, जो एक एंट्री की और उससे हमने अपने एरर को और ओमिशन को क्या किया, रेक्टिफाई किया है, ठीक है। तो ये हमारा होता है पास्ट एडजस्टमेंट। और अगर आपका कोई डाउट है तो आप मेरे से पूछ सकते हो। Thank you.